गुळूरो जी श्री बीबी चोहांजी के चऱों में सद्साद परणाम, आनंदी माकश श्रीर जो को सद्साद परणाम, और यहां यह सब ही मेंबर्स के मेरे नमस्कार, गुड़ी विदिटिंग, आप सब का इस जोम मिटिंग में बहुत बहुत स्वागत है, आज के हम जोम करना चाहते हैं अपने आपको अनुट कीजी किसी सादे का कोई परसन है या अपना अनुट करना चाहते हैं तो अपने आपको अनुट कीजी है कि माताजी का सवाल नहीं है यह सब कम लेट में हैं प्रसनों पूछते जब खतम हो जाती है तब सवाल पूछने लगते हैं जी माताजी कई तो जुड़ते ही तब हैं जब दो-चार मिनट रह जाती है जो नहीं भोजन पता प्राणी हमारा जो है न्यू डाइट सिस्टम बहुत पन्क्यूजन यह है यह सोचते हैं यह कोई ट्रीटमेंट है कि किस्सा है सोचते हैं एक मतलब पती थरापी है ज्यादा सवाल वहीं करते हैं जब भी फोन करते हैं तो अपने मत बैट पड़ेगा मतलब नहीं भोजन पता प्राणी एक हमारा अध्यात्मिक मार्ग है तप सेवा सुमिरन का मार्ग है तो इसमें हम मनुस्य जीवन जो मनुस्य जीवन का लख्या है प्रभु प्राप्ति उसी को लख्या अगर हम बड़ा लख्या जो जाएगा तो आपने आप हो जाएगा इसके लिए कोई करना ही खुछ नहीं पड़ता है खाली हमको हमारा लख्या पे ध्यान देना है बड़ा लख्या जो है हमको एक संतुष्टी जीवन जीने के लिए एक पुण्ह जीवन जीने के लिए लेकिन हम हम हर समय एक अभाफ को नुभब कर रहे हैं हर समय एक चाहो रह रहा है तभी आज हम रोगी हो रहे हैं सरीर से भी अम नहीं है तो मेरे सभी सादकों को एगी बुलना है, हमारा लख्या खाली सरीर का स्वस्तता नहीं है, सब स्वस्ते मैं कैंसर से ठीक हो जाऊं, बैस मैं मेरा स्टोन निकल जाए, गॉल्ग लेडर का, मेरा अर्थराइटिस से ठीक हो जाऊं, ब्लट पैसर ठीक हो जाए, सुगर ठीक, ब तो अपने आप हमारा अजोग्या आहार के कारण हमारे सरीर में आया है, हमारा आहार हम नहीं लिये है, तभी यह सब चीज आए है, तो अगर हम लख्या बड़ा रखतें कि नहीं, यह जो हम मार्ग पकड़े है, हमारा अल्टिमेट गोल, जो सेल्प रियलाइजेशन, अगर हमारा उस पे ध्यान रहे कि हमको किसी भी तरह बैस हम प्रभू को ही याद करना है, खुद को इतना बुलंद करना है, खुद को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुद पूचे, बोल तेरा रजा क्या है, तो अपने को बुलंद करना है, अगर बुलंद कैसे होगा, न त्याक का मार्क साघर्क हम त्याक करतें और भोजन हमारा सही भोजन लेते हैं जो हमारा प्रबू ने हमको God Made Food जैसा दिए है उसको उसी रूप में ग्रहन करना है बैस और जो पहले से लिए है गलत तहार जैसे मील्क मील्ट प्रडग बीड़ी सिग्रेट नसा जो जैसा लिया है कुक फूर तला भुना सब उबाल के बहुत लोगों का बैस यह है कि सूप ले ले सूप सात्वी के बहुत लोग सवाल कर रहे है थंडी का दीन है हम सूप ले ले क्या यह सब चीजे भी तब्रस्ण उठ रही है लेकिन मेरे बोलने का मतलब है सूप भी हमारा भोजन नहीं है जब हमारा उबाल देते है इतनी f9 संटेग्रेइड में उबालके उसको च्छान के पीते हैं वह भी हमारा आहर नहीं है खाली घले केरिए मुन के लिए हैसे हम आदत बस हमारा 예 gör हम नहीं है तो इसके कारण हम ले रहे हैं तो ओवधि एसले हम आहर नहीं है हमारा अहर सी प्रभूने जैसा दिये हैं उसको उसी रूप में ग्रहन करना है हमको तो हम उसको उठते ही इसलिए हमारा नहीं बजनपता प्राणे में बता गया है उठते ही सजीवनी क्रिया करना है आठ घंटा उपवास करना है मतलब नौ खाना नौ पिना बहुत लोग सवाल ग्र करना ध्यान रखना है कि हमको कुछ भी नहीं लेना है ना खाना ना पिना जो जितना घंटा कर पाया लंगनम परम उसदम मतलब लंगन को बढ़ाना है उसके बाद जब निर्जला खुलते हैं डिटाक्स जूस इसलिए बोलती हूं मैं यह बारवार कि नया साधक जूड रह बहुत फोन आती है नया साधक को एड किया जाता है तभी मैं तोड़ा रीपीट कर देती हूं कि जब निर्जला खोलेंगे डिटाक्स जूस लेना है हरी पत्ती में आम्ला डालके नहीं तो खीरा करेला टमाटर एक खीरा दो करेला तीन टमाटर नहीं तो खाली टमाटर पी विटिजला करें, नो खाना, नो पीना करें, हमारा जिबनी सक्ति जो हमारे अंदर की गंदगी निकाले, उसको अगर हम ये डिटॉक्स जूस लेते हैं, तो देड़ दो घंटे बात आपने आप, हमारा मतलब ये टॉइलेट आती है, हमको हम फ्रेस होते हैं, तो इस क्लीन होत होता है बड़ी तो इसके लिए हम डिटाक्स जूस एंडेस में पोला गया है तो इसको लेना है और उसके बाद देड़ दो हंटे बाद जब असली भूग लगे जब लगे अगर आप रोगी हैं तो मैं जादा तरह बताऊंगी जो मतलब अपने को मतलब रोग गरस समझते हैं जब भूग लगे मतलब लगे कि हम नहीं रह पाएंगे तब आप गॉड मेड फूड प्रभू ने जैसा दिये है ऐसा लेना है ज्यादा तरह भेजिटेबुल्स भेजिटेबुल्स जूस यह सब लेना है और रात आठ बजे तक ऐसे ही लेना है बारह से आठ चोबीस घंट को तीन भाग करना है सबेरे हुटते ही आठ गंटा निर्जला फिर आठ घंटा भोजन करें आठ घंटा रेस्ट दे बड़ी को ताकि डाइजेशन हो तो इस तरीके से हमको करना है तभी जाके हमको सफलता मिलेगा और अध्यात्मिक मार्ग में बहुत आज मैंने को बहुत ब्रह्म कुमारी संस्ता से कम से कम पांच पून आई तो उन्होंने बैस यहीं बोल रहते मुझे पूछे कि डॉक्टर सचीन ने आज बतनी कुछू उनका स्पीश होती है उर्जा की उपर प्राण उर्जा सूर्ज भगवान की उर्जा लेके मतलब कैसे ब्रेटिंग पर ज करें सचीन डॉक्टर आनंदी मा का बोल के तो हमने इसलिए आपको फोन करें तो पांच पोन आई तो वही बाते पूछ रहे तो मैं उनको पूछी आपने पुक्फूर चोड़ दिये तो वहले नहीं हम पुक्फूर नहीं चोड़े सामके टाइम लेते हैं तो मैंने वहले वहीं चोड़ दिजिए दलया का सकते हैं वनne हमरा भोजन नहीं तो सब छीज का देना है आगर आगे जाना चाहते हैं अगर हम हमारा मन का मन बनना चाहते हैं गुलाम नहीं तो हमको तो कम से कम जैसे हमारा सरीर जितने में चल जाए उतना लेना है और वो भी God made food लेना है अग पहले का जो फूड लिए है उसका सफाई करना है और उसके लिए संजी बनिक्त करना है और वास करना है जो जितना निरजला कर पएगा वो उसका टॉक्सिन जादा जल्दी फ्री होगा बड़ी से तो बहुत बोले वेट कम हो जा रहा है आज बहुत पोन आया उसके वेट कम हो जा रहे वेट तो आपने आप बढ़ जाते हैं हम तो वेट बढ़ गया है जो हम सोचते हैं वेट कैसे कम हो तो इसके लिए इसका चिंता मत करिये जितना सरीर को चाहिए उ आपका बड़ा होना चाहिए प्रभू प्राप्ति आपने आप अपने आप होती ही चली जाएगी जब हम दुरूर हो जाएंगे स्रद्धा और विश्वास के साथ करेंगे तो रेजल्ट मिलेगा ही मिलेगा तो कोई सवाल करना चाहते हैं तो कर सकते हम जी किसी सादक का कोई पर्सन है हम जी प्रकास जी अपने आपको अन्मिट कीजी हम जी बोलिये हम जी प्रकास जी आपने आपको फिर से म्यूट कर लिया है अन्मिट कीजी आपने आपको हम जी अभी बोलिये अजिए आरें आवाज भूनी है यह जो वेजिटेबल जूस लेते हैं ना जी अब वेजिटेबल जूस में जैसे नारियल जो पत्चा नारियल का गीरी है वो मिला के भी खा सकते हैं ना यह कौन बताया है लेजिटेबल जूस जूस तो जूसोता है नारियल के से पढ़ जाएगी । legitimately die अज़ूस बोलता है बज़िटेबल जूस बलते हैं लोकी में अद्रक डाल के यह सब वेज़ेटेबल जूस में नारियल नारियल और यह सब मिला के शालात को फिर जूस बना के पिया था नहीं अभी तो यह गल्स है जूस में नहीं जाएगा नारियल नारियल को नहीं ड़ना है तरश यह समूजी कर बना के पिया था जाब उसको जूस नहीं बना जाता है नारियल का दूद बनती है ना्यल का चट्णी बनती कच하겠습니다 खाते हुं अठीन्द कढा़ घिश करके लेकिन तूसको फिर भी खाने का मन हो रहा है वो कैसे टीक करने देगा नारियल नहीं तो बार सुन दिया मेरी पहले रोग जब तक नहीं हुए है तब तक हमको ना नारियल खाना है ना मुंफली खाना है ना तो ना ड्राइफूट काना है कुछ भी ओईली चीज नहीं लेना है प्रभू ने जैसा दिये है वेजिटेबूल फ्रूट्स सेलाड हरीपत्ति और बायू पीना है हवा खाना है वेस चार चीज पांच चीज बता दी उसके सीवा छट कुछ भी नहीं नेना है प्रूट्स में यह अलसर वाले क्या क्या ले सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है कि अलसर वाले यह प्रूट ले हाट वाले यह वेजिटेबुल ले कैंसल वाले यह खाएं ऐसा कुछ भी नहीं है यह मन का ब्रह्म है नहीं नहीं यह संट्रे और अंगुर लेते हैं तो जलन शुर्य होती है तो निम्भू ज़यादा लेते हैं तब भी जलन शुर्य होती है पर पे क्यों जाना है आप पूट पर मत जाईए पूट लहना इन है पहले सफाई करिये पहले लोकी का जूस ली जिये सफेद पथा को जूस लीजिये जो कि आपका जलन टिक करेगा खीरा का जूस लीजिये और आप फ्रूट पे जान मत दिजिए, फ्रूट को भूल जाएए, थोड़ा जीव, थोड़ा रोकिए, तब हो पाएगा, तो जैसे अगर फ्रूट को अटा दे, जूस ही जूस तो दिन में कितना, तीन बार या चार बार लेने से सही रहेगा, तो हम कैसे बताएंगे, तो आपका बड़ी बताएगा, आपको जैसे भूख कितना लग रहा है, उसी हिसाब से लेना है, मैक्सिमम को नहीं देखना है, मीनिमम को देखना है, जितने में आप तो नहीं लगती है, अंजी? भूख तो ज्यादा लगती नहीं है, मेरे को, भूगी नहीं लगती है, तो भूख नहीं लगती है, तो बहुत बढ़िया बाहत है, उसको तो बहुत आनन से आप निर्जला करिए, तब जल्दी ठीक हो जाएंगे, आईनिमा का ध्यान दिजिए, ठीक है माताजी, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अज इतना भूख लगती है, तो बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, बढ़ी अपनी बताती है, सब कुछ, नहीं, पहले से तो नॉर्मल मोशन भी आना सुरू हो गया, अथा हो रहा है, जी, और कोई सादक है, जा अपना परसंड करना चाहते हैं, या अपना अनुभाव शेर्ड करना चाहते हैं, अपने आपको अन्मीड कीजिए, हंजी, सुधा पटेल जी, अपने आपको अन्मीड कीजिए, हंजी, सुधा जी, अपने आपको अन्मीड कीजिए, हंजी, तब तक किसी और सादक का कोई परसंड है, या अपना अनुभाव शेर्ड करना चाहते हैं, तो अपने आपको अन्मीड कीजिए, परिदी जी, मैं कुछ बोलना चाहूंदा, हम जी, पॉली सुर्णी, हमारे NDS में कुछ अनुभावी सादक आए है, जो कि 6-6 साल तक कहते हैं, 6 साल से हम NDS फॉलो करते हैं, लेकिन पकावा बोजन खाया महिना पहले, दो महिना पहले, तीन महिना पहले उन्होंने, तो एक गुरू जी ने वीडियो डाली थी, 70-30 के रोशों की, कि 70% वेजिटेबल और 30% पकावा बोजन आप खा सकते हैं, लेकिन उन्होंने क्या बोला था? रोग मुक्त होने के बाद, आप ये खाना ले सकते हैं, लेकिन फिर भी रोग कभी ना कभी जरूर आएका, लेकिन उन अनुपी साहत को पीछे वाला वीडियो बिल्कुल नहीं सुना, आगे वाला वीडियो सुना और रेफर कर देते हैं आगे के सुनो जी गुरू जी ने क्या बोला तो उसके उपरो बहाश भी करने लगते हैं अपने आपको ज्यादा समझदार समझ लो बहाश भी करने लगते हैं ने बता हुए गुरू जी ने बोला तोड़ी नेटवर्क प्रोब्लम हो गई है हम जी सुरेश जी बोली तो प्रिजी में यही कहना चाहूंगा उमसाद कोंसे जो बहुत वाग में करें पहले गुरुजी के सारे वीडियो सुने द्धान से गुरुजी ने क्या बोला खाना के बारे में हां जी सही बात है गुरुजी कभी भी नहीं बोलते कि आप पका हुआ बोजन खाओ कि गुरुजी खुद ही नहीं खाते कोई सेमिनार में गया है तो गुरुजी का पता है कि क्या खाते हैं वो उसको फैक देते हैं वो जो बच जाता है मैटेरियल जो होता है इसको भी अंदर नहीं लेते गुरुजी मैंने खुद भी देखा है गुरुजी को और वह बात बोली नहीं सकते क्या पका बोजन खाओ हाँ कोई ज्यादा ही प्रेसर डाले कि नहीं रहा जाता यह नहीं होता वह नहीं होता तो गुरू जी बोल देते हैं जो मर्जी है वही करो अब मेरे से मत पूछो तो गुरू जी कभी नहीं बोलते और वो हैल्थ जिसकी ठीक है उसके लिए बोलते हैं अगर रह सकते हैं तो बैस्ट है अगर नहीं रह सकते हैं तो 30% बोला है लेकिन रोग वापिस आएगा ये भी बोलते हैं भोगी जीवन जीना चाहते हैं तो ऐसा करो बोलते हैं करते रहो और वापस आपको लेकिन रोग आएगा ये बात बार उन्होंने बोले हैं और अभी भी हमारा परसो बात हुई थी परम पुझे सदे बीवी चौन गुरू जी से तो इस बात का मैं पूछी तो गुरू जी ने फुदी जवाब दिये कि मेरा वीडियो चार-चार है तो ओ लोग क्यों नहीं देखते हैं और आपको इन लोगों को जवाब देना ही नहीं चाहिए कि जो पूछते हैं बोलके बोले ऐसे लोगों को जवाब भी नहीं देना चाहिए अब अभी तक समझ में भी नहीं आ रहा है उनको मैं क्या बोल रहा हूं तो जबाबी मत दो बोले इस तरीके से थोड़ा अपने आपको नियंतरन में रखिए 70-30 परसेंट तो आपका आसकती नहीं जा रही है खाना के अपरती लोग अभी तक है मतलब खाने के लिए याद करके हमारा जो जापूर बजन की संसकार हमा करि笑 कर देते हैं अमन को दोड़ा देते हैं विच्चन कर देते हैं तभी हम रोक नहीं पाते हैं और फिर बोलते हैं कि 70-30% में बोले हैं खाने को बोलके यह तो इसलिए कि आप लोग भोगी जीवन जीना चाहते हैं आगे जाना ही नहीं चाहते हैं जो आध्यात्मिक का जो अर्थ है उस पे जाना नहीं चाहते हैं तो थोड़ा आपने आपको देखिए गुरुजी का वीड सुनिया जो वीडियो गुरुजी डालते हैं तब आपको सब कुछ पता लग जाएगा है कि अंजी प्रकास जी अपने आपको अन्विट कीजी अजी प्रकास जी अपने आपको अन्विट कीजी अभी तो प्रकास जी बात करें थे प्रकास की क्या पूल रहे हैं पता नहीं मता जी कुछ पूछ रहे हैं साइद हंजी अगर आपको कुछ पूछना है तो अपने आपको अन्विट कीजी प्रकास जी हां जी वो अन्मिट नहीं हो रहे हैं हां जी किसी और सादक का कोई परसन है या अपना अनुभव शेयर करना चाहते हैं तो अपने आपको अन्मिट केजिए अपनी अनुभव से बता रहे हैं आप खूद भी करके अनुभव कर सकते हैं यह सब प्राक्टिकल है अनुभव का चीज है यह जो नहीं बोजन बता प्राड़ी यह अनुभव करेंगे तो पता लगेगा खूद खाये भरवर के खाये सामके टाइम में जैसा ऐसा आपको पता लग जागो अपका बड़ी बता देगा क्या-क्या होगा आपके अंदर में कब बीमारी आएगी कैसा होगा सब पता लग जाएगी लेकिन आपको मतलब दिना अनुभाब करके किसी चीज को बताने सकते तो इसलिए आप इसको करिए करने से सब चीज का पता रेजल्ट आ जाती है अजी सुधा जी नमस्ते आनंदी मा सुरेश पया प्रिती बेन सब को मेरा बहुत प्रणाम आप लोगों की सेवा बहुत बढ़िया है और कई सालों से में यह से जुड़ी हुई हूँ लेकिन आज ही मीटिंग में आई पहले में मेरा अनुभाव शेयर करूंगी जी पहले आप अपना नाम और फोन नमबर प्लीज बताए मेरा नाम सुधा प्रणाव पाटल है मैं गांधी नगर से रहती हूं गुजरात में और मेरा फोन नमबर है 98250-44940 मुझे पत्चीस साल से तीस साल से जो अनननली है फुड़ पाइप उनका प्रब्लेम था वो उसमें सुजन आ गई हुई थी तो वेसे बहुत अलग-अलग थेरापी किया करती थी आयरुवेद, होमयपथी, कोई मैंने बाकी नहीं रखा था लेकिन अच्छा होई नहीं रहा था फिर ये लोगडाउन के टाइम में में 2020 में मैंने एक महिना पूरे रसाहर पे चली गई एनिमा के साथ मुझे एक डर बहुत रहता था कि मैं दूबली पतली हो जाओंगी तो फिर क्या होगा तो मैं नहीं करती थी दरती थी फिर ये सब देखा तो थोड़ी हिम्मत आ गई तो फिर मैंने ये एक महिने का रसाहर कर दिया तो मैं पूरा मेरा क्योर हो गया है वो म् मेरा पट कोई भाड़ी होता है लेकर पहुत भी खाओ मेरा पट इन चार घंटे तक बहुत भारी हो जाता था तो अधिी लाइफ मेरी डिष्टब रहती थी और कोई दवयों से काम नहीं चलता था तो मेरा विश्वास इतना बढ़ गया है, बहुत सारा बढ़ गया, मैं कहीं लोगों को इसके बारे में सुझाओ भी देती हूँ कि यह करो, लेकिन मेरा भी एक प्रोब्लेम यह है कि अभी भी मैं कोई अधरक खा लिया या खजूर खा लिया, तो मुझे थोड़ा ऐसा लगत करना चाहिए, क्या करना चाहिए, वजन भी थोड़ा कम है मेरा, तो क्या करो? बताये सुरेश विट का हांजी सुरेश जी अपने आपको अन्मुट कीजे पहले कितने दिन से आप आंडेश फालो कर रहे हैं, भी? में भी अमरीका गई थी, तो फिर मेनने पका हुआ खाया तो फिर पूर्पे हूँ तो फिर क्यों पूष्टे हैं? पहले पकावा बहुत जूळिए अच्छा वह ठीक है मैं घर पे हूँ तो में 100% फोलो करती हूं हमारा है जाएंगे हमें खरूर्टूर्ट मिल जाएंगे सही है आपके बात आक цен को खाना पादा। यह मंसलेटे हैं थीक है और दूसरी बात मेरे को यह पूछनी थी कि मेरा थोड़ा की अनुभव है कि केंसर के चाट-पाथ प्रेशंट को वैसे मैंने थोड़ा हैंडल किया था कि वो लोग इसे डर के मारे उन लोगों को केमो थेरापी रेडियेशन तो करना ही है इतना गभरा जाता है डॉक् के बारे में पता नहीं होता है तो इचना जल्दी कंविंस नहीं होते हैं तो मैं क्या करवाती हूं कि यह लोगों को ऐसा बुलती हूं कि आप लोग केमो थेरापी रेडियेशन करवाएं लेकिन आपका फूड चेंज कर दिये डोक्टर बोलेंगे कि पकावा सब खाये लेक पेट में जो वमिटिंग जैसा फिलिंग होता है खाना नहीं खा सकते हैं मुह में छाले पड़ जाते हैं इसा कोई भी नहीं कुछ भी नहीं होता है और बहुत बढ़िया तरीके से उन लोगों का यह हो जाता है और लिवर के एक दो पेशंट से थे कि जिसका वैसे फोर जिन्दा रहें और अच्छी तरस से जिये केमो थेरा पी रिडिशन कुछ भी नहीं लिया और फिर भी वो लोग अच्छी तरस से दो साल जिये और बात में वो चल बसे क्यूंकि वो 100 परशंट सब कुछ नहीं करते ते फिर भी नेचरल खाने से इचना बढ़िया वो लोग जल्दी से सब कुछ हमारी बात नहीं सुन लेते हैं फिर भी गबराते हो गबराय हुएते हैं लेकिन इतना थोड़ा सा भी करके रिजल्ट बहुत बढ़िया मिल रहा है दिदी पहले बातों आपको यह बताऊं NDS किसी को सदा के लिए जिन्दा नहीं रखता है यह सच्चा ही हम सभी को जाना है कि NDS रभी इतना करता उस जाने का रास्ता सब्सक्राइब बनाता है हमारा है एक तो हम हाय हाय करते हैं तो यहीं है सब्सक्राइब करते हैं तो आगे किसी का नंबर नहीं आएगा हम ही आ रहेंगे एंडियस वाला ही बाकी तो कोई रहेगा नहीं आके जाना हमें भी एक दिन जरूर है अपने समय पर हम कब जाएंगे जो बिमार रही तमारा शरीर है तो आराम से अपना टाइम कुरा करके ज एक यह स्टेज मेडिकल साइंस ने बनाइए एंडियस में कोई भी स्टेज नहीं है तो अपना काम ही वहां से सुरू करता है जहां से मेडिकल साइंस ने हाथ खड़े कर दिये पूसके देखों से और जिनको बताया है कि तेरी तो छे दनी की लाइब है तेरी दो मेने के वार तक जिन्दा है तो बताइए उनकी बात को हम कैसे सबानेंगे तो ऐसा कुछ नहीं है यह उनकी डॉक्टरी लाइन की पड़ाई जो है वही वह बताते हैं एंडिस की पड़ाई अलग है जहां मेडिकल साइंस ने हाथ कड़े कर दिया वहां से इसने अपना काम शुरू कर दिया सकते हैं जो व लाज समझ के परेगा कि दो मेंने करना चाहरा मेंने जबरस्ती अलूंगा यह करना वह बिल्कुल ठीक नहीं हो पाई गई मेरी एक बहुत इच्छा है कि मैं आप लोगों के पास आऊ और थोड़ी आप लोगों की सेवा करूँ लेकिन कोग मुका मिलेगा मालूम नहीं है करेंगे आप ठीक है बहुत आप लोग पियार से करते है इसलिए मन खीच रहा है कि आप लोगों के पासाओ देते हैं देखने लेकिन अब भला के लिए कर रहे है ना सब की बला के लिए जो भी कर रहे है इस लिए मन मेरा किज रहा है क्या आप लुगों के पास आऊ रहु नवस्टे में ये-ठे मारा कुछ नहीं हुआ थेंके अच्छ रहे थे हमारा परम पुझे सदे बिवीचवां गुरुजी का अतरक में ही एलर जाहिए तो अदर्क भी नहीं ले पाते थे लेकिन उन्होंने अदर्क अभी अच्छी से ले सकते हैं, जूश लेते हैं, तो आप भी ऐसे हो सकते हैं, का आप पूरी तरह को फूरू, जोड़ देंगे, अपने अदर्क भी अपका उच्छी हो जाएगा. ठीक है नमस्ते जी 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 कोई सादक है जो अपना परसंद करना चाहते हैं जी प्रकाश जी बोली इसके लिए इसके लिए क्या जा सकता है क्या थोड़ा एक शेडूल मिले और वहां तो आई नहीं सकते हैं माताजी ने बोला है कि मार्ज में आओ वहां का अनुभाव लेना तो हमारे लिए दो तिंग महीना दोर बाकिये और मतलब ग्रूप और यह वक्षप करते हैं ना मतलब जितना लोग आएंगे आप लोग इतना बज़े से इतना तब अगर हो सके तो मेरा तो इच्छा है लेकिन संभाव है क्या यह प्रस्न है मेरा आप गुरूप में हो सुरेश भाई का अगर तो यह तैनल आया है वे सुरेश भाई का गुरूप जो हमारा गुरूप है एंडियस का में हो क्या एड कर दीजिए आप नहीं है तो मुझे लग रहा नहीं होता कि क्या पता नहीं मुझे याद नहीं है मुझे ठोड़ा रेशिपी के बारे में और लंगन करने कर सब्सक्राइब जैसे और और मुझे देखा गया है जो बनती है नियू ड़ाड़ सिस्टम रेशिपी वाई सूरेश एक चैनल है नियू मेहनत करते हैं उसने रेसिपी बना के भी डालती है तो इसका फाइदा उठे है और उसी में उस चैनल को सब्सक्राइब करिए आपको जाएगी लेकिन आप वो चीज जब रोगमुग थो जाएंगे तब ले सकते हैं आप अभी आपका जो जलन हो रही है और यह हो रही है अलस उसको करिए और वुर अच्प साधना केंदरा अनन्डी मा सुरेश जी लिए इस चैनल है उसमें सभी लंगन के पीसे में निर्जला के मैं अध्योद सब्सक्राइब कर रहें तो अच्छा रहे हैं एज वेबिनर गलते हो आफ शब शुब ओश्लाबिन हो अब शुब शुक तो थोड़ा सा अभी क्या ना आश्रम का काम चल रहा है सुरेस बेटा ने बहुत तो जोरजा लगे है जैसे कि आप लोग को इतना बज़े उठना है इतना बज़े बज़न में बैठना है जैसे आस्ता चैनल करें में आता है ऐसे हम लोगों कुछ बन जाए आकर काम तो आगे बढ़ी गया है तो थोड़ा वहां का माहौल हमको यहां अफिलिंग हो एचा ताथ है करेंगे कोशिज करेंगे वह थोड़ा सा काम बाकी है वह कंप्लीट हो जाएगा तो एक इसा भी करेंगे चार दिन या पांस दिन का सीवीर जैसे जूम में हो जाए मतलब ऐसे कभी कभी रेशिपी का हुआ कभी निर्जला का हुआ कभी प्रभचन का हो गया कभी सादाना हो गया ऐसे करके तो एक कम्प्लीट मेंफ़ड मेथट बन जाएगा न करा करम लोगों को भी बहुत अच्छा हो जाएगा और लोगों का जुड़ाँ आधा अगर अगर ओन लाइन आप बात करके फिर ऐसे करेंगे दन्यावाद बहुत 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 दन्यावाद और कोई सादक है अपना परसंड करना चाहते हैं या अपना अनुगाउटेर करना चाहते हैं अपने आपको अनुट कीजिए आप एक दिन का सिबर ऑनलाइं करता है